हाँ जी, ये क्या है?
20 लाख। हाँ ठीक है, एक दीजिए।
मेरा यूट्यूब चैनल है, आप उसको सर्च करो।
अच्छा, वो आपको आप बताओ हमको।
हाँ, आप अपने मोबाइल में सर्च करो Rahul Prajapati ब्लॉग,
अच्छा, वो इतना
नहीं, वो को मजा नहीं आता है कैमरा को देख देख के।
ठीक है, उसमें सब देखने को मिलेगा, उसमें सब देखने को मिलेगा ये।
नहीं,
अच्छा अच्छा अच्छा, तुम्हारे यूट्यूब
हाँ चैनल, हाँ हाँ, यूट्यूब चैनल पे भी मिलेगा सब देखने।
वो हमको दिखाओ, लेकिन ये भी भेज दो।
हाँ हाँ, ये भी हम भेज देंगे।
आपका कमेंट्री भी होगा ना, तो हमारा भी नाम लेना उसमें।
जी जी, हाँ हाँ। हाय एवरीवन, स्वागत है आप लोग का फिर से एक नई वीडियो पे। और अभी दोस्तों हम हैं इस टाइम नेरल में। तो जैसा कि आप लोग को पिछली वीडियो से पता ही चल चुका है कि अभी हम मुंबई में हैं। तो आज हम आए हुए हैं माथेरान घूमने के लिए। यहाँ पे आपको हम नेचुरल व्यू दिखाएंगे और बहुत ही ज़्यादा आप लोग को मस्त लगेगा देख के। और ये देखिए हमारे पीछे हुई पड़ी है मुंबई की बारिश। तो यहाँ कब बारिश हो जाए कोई पता नहीं है, अभी भी हल्की हल्की बारिश हो रही है। तो अभी हम नेरल रेलवे स्टेशन से उतर चुके हैं, छोटा ही स्टेशन है। और अभी चलते हैं माथेरान के लिए, कोई टैक्सी वगैरह जाएगी तो वो लेते हैं। और हमारे साथ में शिवम जी हैं, आप लोग भली भांति इनको पहचान रहे, कई सारी वीडियो में हमने इनका परिचय करा दिया है। सो मुझे लगता है कि अब परिचय देने की कोई ज़रूरत नहीं है। बाकी आप लोग बताइएगा कमेंट में इनको, और इनको भी काफ़ी ज़्यादा आप लोग सपोर्ट दीजिएगा। मैं मेंशन कर दूंगा चैनल और नीचे डिस्क्रिप्शन में चैनल का नाम भी होगा। सो चलिए दोस्तों, आज हम आपको नेचुरल व्यू दिखाएंगे और आज की वीडियो को यहीं से स्टार्ट करते हैं। और अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को फटाफट लाइक कर दें, और लाइक के साथ में दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर दें। सब्सक्राइब के साथ में बेल आइकन को प्रेस जरूर कर दें ताकि नई नई वीडियो का अपडेट सबसे पहले आप लोग को मिलती रहे। और अभी तक आप लोगों ने मुझे इंस्टाग्राम और Facebook page को नहीं फॉलो किया है, नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, सो जाइए फटाफट पेज को फॉलो कीजिए, उस पर भी मैं इस तरीके की वीडियो डालता रहता हूँ। सो चलिए अभी हम पहुँच चुके हैं टैक्सी स्टैंड पर। ये जो आप हमारे पीछे का व्यू देख रहे हैं ये टैक्सी स्टैंड है, यहीं से हम लेंगे टैक्सी माथेरान जाने के लिए। तो काफ़ी मस्त व्यू आपको हम दिखाने वाले हैं। शायद से काफ़ी कम लोगों ने इसकी वीडियो बनाई है, मैंने सर्च भी किया। बाकी चलिए आपको हम खुद दिखाते हैं यहाँ का व्यू। तो अगर मुझसे कुछ त्रुटियाँ होती हो, क्योंकि ये मुंबई शहर में फर्स्ट टाइम आया हुआ हूँ, हो सके कुछ ना कुछ तो गलतियाँ ज़रूर होती हो, सो आप लोग उसको माफ़ कीजिएगा। अंकल माथेरान उधर से वो टैक्सी जाएगी?
उधर इधर क्या है फिर? ये रिटर्न आता है, उधर से आता है, ये वो है क्या?
वो ऑफिस है, तुम उधर जाओ, उसका नंबर रहेगा।
अच्छा ऑफिस में, ठीक, thank you, thank you uncle, ठीक ठीक ठीक। तो चलिए अभी अपने को क्या है ऑफिस के अंदर चलना है, वहाँ से विजिट करना है। तो चलिए देखते हैं क्या क्या प्रोसेस होता है। ये देखिए पानी भरा पड़ा है और ये एक ये छोटा सा पुल है, इधर देखिए नाला है। तो भैया ये मुंबई है, कभी भी बारिश हो सकती है। तो ये रहा दोस्तों, यहाँ पे हमें लेना है टिकट Neral matheram टैक्सी चालक मालक सेवा भावी संस्था। तो भैया ये यहाँ की भाषा है और यहाँ से लेंगे हम।
चलिए भैया यहाँ से चलते हैं, ये भाई साहब लिवा के जाएंगे।
अभी निकल रहे सर, इधर बैठ सकते हैं क्या
तो ये रही हमारी टैक्सी और यही टैक्सी जाएगी माथेरान। तो चलिए बैठते हैं। और आपको बता दें पर पर्सन का यहाँ पे 100 रुपये लग रहा है।
सर? या तुम्हें
तो अब चलिए बैठते, कौन सा यही जाएगा?
हाँ बोला, ये अपने टैक्सी से मेन मेंबर आए सर। हाँ बोला, तो ये सर टैक्सी के मालिक है ये।
हाँ
<laughs> तो टैक्सी का मालिक है।
हाँ
100 रुपये सीट है इधर माथेरान जाने के लिए,
हाँ, 100 रुपये सीट है। देख लीजिए आप, इधर के लोकल आदमी से सुन लीजिए, इतना भाड़ा है इधर, कुछ है ऐसा नहीं है कि ज़्यादा
हाँ, कितना भाड़ा सर?
100 रुपया
100 रुपये।
लेते हैं, तो
पर सीट।
थोड़ा आप अपनी भाषा में बोलिए जो बोलते हैं
अच्छा है।
5 सीट में एक गाड़ी जाता है।
तो मराठी सांगा ना सर।
वो मुंबई वाली भाषा में बोलिए।
अरे मुंबई वाले क्या है बोलेगा, नहीं रे वही बोलते हैं मराठी हिंदी।
नहीं नहीं, हम बोलते हैं कुछ अजीब ढंग से, आप लोग बोलिए ज़रा। हाँ हाँ, तो यहाँ की भाषा मुझे कम समझ में आती है, हिंदी लैंग्वेज आती है। तो 100 रुपये है पर पर्सन के पीछे, 5 सीट है एक गाड़ी में।
पर पर्सन सीट, 5 सीट एक गाड़ी में जाता है और गाड़ी को 20 मिनट लगता है जाने के लिए माथेरान।
तो चलिए अभी निकलते हैं।
वाह sir, thank you sir जानकारी के लिए। 20 मिनट, वाह क्या बात।
ओके। देखो भाई लोग, अभी हम बैठ चुके हैं टैक्सी में और ये रही कुछ इस प्रकार से हमारी टैक्सी, बिल्कुल अंदर है। तो चलिए दिखाते हैं आपको हम नेचुरल व्यू। मेरा यूट्यूब चैनल है, आप उसको सर्च करो।
अच्छा, वो आपको आप बताओ हमको।
हाँ आप अपने मोबाइल में सर्च करो Rahul Prajapati ब्लॉग,
अच्छा, वो इतना
आता है कैमरा को देख
ठीक है, उसमें सब देखने को मिलेगा, उसमें सब देखने को मिलेगा ये।
नहीं, अच्छा अच्छा अच्छा,
हाँ चैनल पे, हाँ हाँ यूट्यूब चैनल पे भी मिलेगा सब देखने।
वो हमको दिखाओ, लेकिन ये भी भेज दो, आपका कमेंट्री भी होगा ना, तो हमारा भी नाम ले लो उसमें।
हाँ हाँ, ये भी हम भेज देंगे। जी जी हाँ हाँ।
ये बूढ़े लोग आए थे,
अरे नहीं नहीं, हाँ हाँ, ऐसा नहीं बुढ़े लोग,
हाँ हाँ क्यों नहीं, लेंगे।
बुजुर्ग बोलो,
पता है हमारे यहाँ बहुत सम्मान दिया जाता है आप लोगों को।
बुजुर्ग, हाँ बराबर है।
हाँ हाँ, अभी आप लोग अयोध्या जाने की बात कर रहे हो ना, ये अपना पास का है अयोध्या।
हाँ, तो आपको
चलिए जी हम ऊपर की तरफ पहुंच चुके हैं और अब हम स्टार्ट करते हैं विजिट करना और आप लोग को भी दिखाएंगे, तो आप लोग कंटिन्यू रहिएगा। चलिए अभी यहाँ से भी टिकट लेना है और ये रहा सामने हमारे टिकट काउंटर, ये देखिए। और यहाँ पे 50 और 25 का है। तो चलिए देखते हैं। सर टिकट कितने का है? 50 रुपये है। चलो सर कितने घंटे तक विजिट कर सकते हैं यहाँ?
क्या जब तक
हाँ, जब तक मेरा मन करे।
अच्छा कुछ सर करना रहेगा उसको, ऐसा कुछ है ना?
ये हमारा टिकट मिल चुका है, पर पर्सन का 50 रुपये का टिकट है। और इधर देखिए कुछ और भी भाई लोग हैं। तो ये क्या नाम हुआ आपका?
बढ़िया बढ़िया, आप बताओ।
बस अपना भी सब बढ़िया।
इधर से आए हो घूमने?
और यूपी से आप? ये कहाँ के हो आप? कहाँ के? सूरत। चलो आ जाओ शिवम भाई। ओके चलिए जी अंदर प्रवेश कर चुके हैं और लेके चलते हैं आप लोग को नेचुरल व्यू के पास और वहाँ चल के आप लोग को मस्त मस्त दृश्य हम दिखाएंगे। सो कंटिन्यू आप लोग वीडियो पे रहिए और वीडियो को फटाफट लाइक करते रहिए। और आप लोगों ने टिकट देखा ही तो नहीं देखा तो फिर से देखिए, ये रहा कुछ इस प्रकार से टिकट। तो चलिए विजिट करते हैं।
बंदर को दिखा दो।
और साइडों में बंदर है, ऊपर से जाली लगा पड़ा है ताकि ये हम लोगों को परेशान ना करें।
पेरू घेणार आहेस का? शेंगा खाणार?
मूंगफली है।
हाँ किती
हाँ जी ये क्या है?
20 ला एक। हाँ ठीक है, एक दीजिए।
आवला ये बघून घे ना पेरू।
डाल दो डाल दो थोड़ा डालो।
पेरू बघून घे ना तू।
हाँ
और ये कच्चा आम है ना, मैंगो कच्चा है ना? अच्छा
ये लीजिए।
तो ये देखिए दोस्तों, ये पहाड़ों पर बिक रहा है आंवला। तो काफ़ी छोटे छोटे आंवला है, लेकिन मस्त और स्वादिष्ट है, बहुत ज़्यादा खट्टे हैं ये। और गांव में क्या होता है कि काफ़ी बड़े बड़े होते हैं, यहाँ तो छोटे छोटे हैं। <laughs> तो ये देखिए उसका बीज है। <laughs> ये देखिए,
बड़े बड़े होते हैं भाई, गांव में बड़े बड़े होते हैं, ऐसे बोलो।
ये देखो ये घोड़ा है, इधर बहुत सारे घोड़े हैं, तो आप लोग घोड़े से भी घुड़सवारी कर सकते हैं। तो चलिए आइए देखते हैं इनका रेट क्या है। हाँ जी भैया, घोड़े वाले आप ही लोग हो क्या?
हाँ,
जाना है जाना है घोड़े पे।
इधर नहीं है? नहीं, वो चढ़ने का क्या हिसाब किताब है घोड़े का?
मतलब किधर जाना है? पॉइंट मार्केट
पूरा विजिट करना है उसका बताओ।
ऐसा 5 पॉइंट जाके वहाँ 1-1.5-2 घंटा लगते हैं।
1-2 घंटे लगते हैं। क्या चार्जेज हैं इनके?
हाँ, उसका 5 पॉइंट गया तो उसका 1100 रुपये
1100 रुपये में।
सब पॉइंट
एक घोड़े का, एक घोड़े का 5 पॉइंट।
5 पॉइंट।
चलिए भैया, इन लोगों का जो हिसाब किताब है, आपको एक घोड़े पे बिठा के ये लोग 5 पॉइंट घुमाएंगे, उसका 1100 रुपये लगेगा। सो अभी अपने को क्या है, अभी तो हम लोग यंग है, जवान हैं, तो चलिए पैदल चलते हैं, घूमते हैं, टहलते हैं। इधर देखिए अंकल जी हैं। हाय अंकल जी।
अच्छा, आप साथ में थे ना?
हाँ हाँ, साथ में ही थे हम। कैसा लग रहा है अंदर आके? ये थोड़ा इसको चखिए।
नहीं नहीं, ये लिया ना मूंगफली।
अरे अरे एक मिनट, थोड़ा चखिए।
अरे मैं,
ये अपने गांव के भाषा में आंवला बोलते हैं हम इसे।
अरे नमक, हाँ, आंवला
खट्टा नहीं खाता ये।
अच्छा, खट्टा नहीं खाते आप?
आंवला बराबर है, लेकिन मैं खट्टा नहीं, खट्टा भी नहीं खाता है, मैं नमक और मिर्च भी, मसाला कुछ।
चलिए चलिए, कोई नहीं। तो अंकल जी हमारे साथ में ही थे, तो साथ में आज हम सब लोग विजिट कर रहे हैं, तो काफ़ी मस्त लग रहा है। और यहाँ के वातावरण को देखिए आप लोग के गांव में क्या है, ऐसा लोग देख के लोग बाग इग्नोर मारते हैं, यहाँ पे तो लोग बाग पैसा खर्च करके आते हैं घूमने के लिए। पकड़ो। तो अंदर आप लोग को सुलभ शौचालय भी मिलेगा, लेकिन पैसे दे के करना है। तो 5 रुपये है 1 के लिए और 5 ही रुपये है 2 के लिए भी। तो चलिए अभी आगे की तरफ चलते हैं। अरे यहाँ पे स्टेशन भी है, welcome to Matheran.
हाँ तो वही तो Matheran.
कितने का है अंकल ये इमली?
इमली 10 का है, 20 का है।
10 का कौन सा वाला है? 10 का देना एक।
अरे तुम पेट से हो क्या, खट्टा ही खाओगे? हाँ भाई,
नहीं, मुझे अच्छा लगता है।
क्या बात है।
हाँ, और ये आम अंकल जी, आम कितने का? वो पूरा आम चाहिए, पूरा एक
कौन सा चाहिए?
ये वाला पूरा कितने का है ये बताओ पहले।
इसको पकड़ो, ये वाला, ये वाला आएगा आपको 100 रुपये का,
हाँ ये वाला 100 रुपये का एक आम।
ये आएगा 60 रुपये।
अरे चचा क्या बता रहे हो रेट।
चलो ठीक है, कोई बात। तो अभी देखिए दोस्तों, हमने इमली ले लिया। मुझे इमली बहुत ज़्यादा पसंद है खाने पीने में। और यहाँ पे देखिए एक रेलवे का छोटा सा अमन लास करके एक छोटा सा स्टेशन है। यहाँ पे मिनी ट्रेन, कुछ छोटी ट्रेन चलती है यहाँ पे। ये देखिए, अभी मैं आगे आपको थोड़ा सा क्लिप दिखा दूंगा। अभी पता नहीं यहाँ पे चल रही है कि नहीं चल रही, कुछ पता नहीं है, अभी आते टाइम पता करेंगे हम। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले आपको सारा टूर करा देते हैं, फिर आपको बताते हैं हम। और यहाँ पे आप लोगों ने देखा एक आम 100 रुपये का मिल रहा था, वो भी कच्चा वाला। बताइए, अंदर आने पे वैल्यू बढ़ जाती है भाई। चलिए अभी हम लोग घूम रहे हैं। अभी आप लोग को हम बता दें कि पहले हम ये सब फिल्मों में देखा करते थे। अभी जो आप हमारे पीछे का व्यू देख रहे थे ना, तो गाड़ी घूम घूम के घूम घूम के पहाड़ों के बीच में से आती थी ना। कभी हम सोचा करते थे सपनों में कि यार हम भी कभी जाएंगे, इस ऐसी जगह पे घूमेंगे, टहलेंगे और अच्छा लगेगा। तो आज हकीकत में वो चीज़ हमारे साथ हो रहा है और समझ में मुझे ये नहीं आ रहा है ये हकीकत है या फिर मैं सपना देख रहा हूँ। भाई साहब बहुत अच्छा लग रहा है। अगर आप लोग कभी मुंबई आइए तो यहाँ पे matheran hill station आप लोग ज़रूर आइएगा विजिट करने के लिए। भाई आपको स्वर्ग लगेगा यहाँ पे आने पे, आपको लगेगा हम उत्तराखंड जैसे इलाकों में आ चुके हैं। तो चलिए अभी आगे हम आप लोग को विजिट कराते हैं। भाई आने वाले टाइम में मैं अपने परिवार को ज़रूर ले आऊँगा, मम्मी को पापा को एक बार यहाँ का विजिट मैं ज़रूर कराऊँगा। भाई साहब मुझे बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ पे देखने में। ये देखिए, एक समय था अंग्रेज़ों के ज़माने में ऐसा। चाय कितने का है
15 रुपये, 15 30, 30 रुपये।
और पानी? पानी बोतल 30 रुपये, मतलब बाहर से 10 रुपये प्लस है।
नहीं, ट्रांसपोर्ट हम लोग को महंगा पड़ता है ना भाई।
हाँ बराबर, नीचे से ऊपर लाने में मेहनत तो लगती है।
अच्छा अच्छा, चलो कोई नहीं। तो यहाँ दोस्तों आप लोग को सारी व्यवस्थाएं मिलेंगी। आप लोगों ने अभी देखा भैया जी ने बताया कि 15 रुपये की चाय है, बाकी 30 का पानी है। भाई ये लोग नीचे से लेके ऊपर लेके आते हैं इसको, तो भाई कुछ ना कुछ इनको बनता ही है देना। तो आपको ऊपर सारा चीज़ मिलेगा। और अभी चलिए हम लोग घूम रहे हैं और ये देखिए, ये पटरिया मिनी ट्रेन इस पे चलती है। तो चलिए आगे का नज़ारा आपको दिखाते हैं हम। और आपको एक चीज़ बता दें, यहाँ पे सबसे बड़ा ध्यान रखना है बंदरों से। भाई मुझे तो बहुत डर लगता है। वेलवाई धाम में इन लोगों ने हमारा बहुत नुकसान किया था। हमारी नई बाइक का पूरा सीट कवर फाड़ डाला था, हमारे कैमरे के जितने भी वायर थे सबको फेंक दिया था, उसमें कुछ कपड़े भी रख रखे थे वो भी फेंक के और फेंक दिया था, फाड़ दिया था। मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक दे दूंगा और आई बटन में भी दे दूंगा, आप लोग उसको जाकर चेकआउट कीजिएगा, देखिएगा बंदरों ने हमारा क्या क्या नुकसान किया है। और इसलिए बंदरों से आप लोग भी सावधान रहिएगा। इस जगह पे आइएगा, रास्ते में कुछ खाइएगा मत, ये लोग छीन के लेके भागते हैं। अभी तो हमको डर भी लग रहा है कहीं हमारा ये कैमरा लेके ना भग जाइए। तो चलिए चलते हैं, आपको आगे का विजिट कराते हैं हम। तो ये देखिए दोस्तों, ये है व्यू। आप लोग को भी दिखाई दे रहा होगा बिल्कुल फॉग फॉग। तो अभी हम आप लोगों को बता दिए फॉग नहीं है, ये बादल है। अभी हम बहुत ज़्यादा ऊंचाई पे हैं तो यहाँ से बिल्कुल बादल दिख रहा है। और देखिए व्यू, देखिए गांव में हम इसको एक टाइप से बोलते थे जब ज़्यादा ठंडियाँ पड़ती थी, कोहरा। तो यहाँ ये ऐसा कुछ नहीं है।